मैं ऑनलीवुड इंडस्ट्री में Babusan Mohanty का सबसे बड़ा प्रशंसक हूं, इसलिए मैं बेंगलुरु में malyagiri film का फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने गया था। इस फिल्म को देखने के बाद मैं गारंटी से कहता हूं कि आपने इस तरह की Odia film पहले कभी नहीं देखी होगी। मैं कसम खाता हूं। malyagiri एक Odia film है जो दर्शकों को Babusan Mohanty द्वारा निभाए गए चरित्र परशु के इर्द गिर्द केंद्रित एक भावनात्मक और साहसिक यात्रा पर ले जाती है। परशु एक लापरवाह और खुशमिजाज व्यक्ति है जो अचानक संकट आने तक अपने परिवार के साथ रहता है। उनके पिता गंभीर रूप से बीमार पड़ जाते हैं और जीवन रक्षक ऑपरेशन के लिए तत्काल बड़ी धनराशि की आवश्यकता होती है। जब परिवार के वित्तीय साधन अपर्याप्त साबित होते हैं तो परशु पवित्र वैदिक पत्तों की खोज में चुनौतीपूर्ण malyagiri पर्वत पर चढ़ने का साहसी निर्णय लेता है, जो उनके वित्तीय उद्धार की कुंजी मानी जाती है। शिवानी संगीता और सूर्यमयी, जो इस उभरते नाटक में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पृथ्वीराज पटनायक के निर्देशन में कहानी को कौशल और सटीकता के साथ जीवंत किया गया है। परशु के रूप में Babusan Mohanty का चित्रण हृदयस्पर्शी और प्रासंगिक दोनों है। वह दर्शकों की भावनाओं के अनुरूप अपने पिता को बचाने के लिए बेटे के अटूट दृढ़ संकल्प के सार को प्रभावी ढंग से दर्शाता है। सहायक कलाकार फिल्म की प्रामाणिकता में योगदान देते हैं, कहानी कहने के अनुभव को बढ़ाते हैं। निर्देशक पृथ्वीराज पटनायक ने malyagiri में भावना और रोमांच के तत्वों का सफलतापूर्वक संयोजन किया है। फिल्म अपने दर्शकों को पारस के दुर्जेय malyagiri पर्वत के चुनौतीपूर्ण अभियान के माध्यम से ले जाती है, जिससे यह एक मनोरंजक दृश्य अनुभव बन जाता है। पहाड़ की चढ़ाई न केवल पारस की वैदिक पत्तियों की खोज का प्रतीक है, बल्कि यह जीवन में उन कठिन संघर्षों का भी प्रतीक बन जाती है जिनका सामना व्यक्तियों को करना पड़ता है। जबकि malyagiri मुख्य रूप से अपने पिता को बचाने के लिए बेटे की भक्ति पर केंद्रित है, यह दृढ़ संकल्प, लचीलापन और अपने प्रियजनों के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है के विषयों पर प्रकाश डालता है। यह फिल्म पारिवारिक बंधनों के सार्वभौमिक विषय और प्रियजनों की भलाई के लिए किए गए बलिदानों को उजागर करके दर्शकों को प्रभावित करती है। संक्षेप में, malyagiri एक Odia film है जो नाटक और रोमांच को सहजता से मिश्रित करती है, जो एक मार्मिक और आकर्षक कहानी बनाती है। यह एक हृदयस्पर्शी कहानी है जो एक परिवार के भीतर गहरे प्रेम और जीवन की प्रतिकूलताओं को दूर करने के लिए उठाए गए असाधारण उपायों की पड़ताल करती है। यह फिल्म अपनी प्रासंगिक कहानी और कलाकारों के प्रभावशाली प्रदर्शन के लिए देखने लायक है। यदि आपको यह malyagiri film पसंद है तो कृपया मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी आइकन दबाएं। जय जगन्नाथ।